नमस्ते विद्यार्थी मित्रों एम एस स्कूल में आप सबका हार्दिक स्वागत है। आज हम कक्षा नौ, विषय हिंदी, इकाई पंद्रह, दाज्यू जो कहानी आज हम पढ़ने वाले हैं। आप सबको लगता होगा कि दाज्यू का अर्थ क्या है? तो दाज्यू का अर्थ होता है बड़ा भाई। बड़ा भाई है वो पिता के समान जो है उनका स्थान होता है। ये जो कहानी है वो शरद जोशी के द्वारा लिखी गई है। ये जो कहानी में दो लोगों के बीच जो अपनत्व, अपनापन और उसके बाद जो तिरस्कार है, ऐसा जो विपरीत संबंध बन जाता है और जिसे हम अपना समझते हैं, फिर वही जब दिल तोड़ता है तो क्या प्रतिक्रिया होती है, ये बात समझाने की कोशिश इस कहानी में की गई है। साथ में ही हम सब जानते हैं कि बच्चों से मजदूरी करवाना गुनाह है, तो ये बात भी शरद जोशी ने यहाँ पे हमारा ध्यान है वो केंद्रित किया गया है कि एक नौ दस साल का एक छोटा सा बच्चा जिसका नाम है मदन, जो पहाड़ी इलाके से यहाँ पे वो काम करने के लिए आता है, तो जो वो मजदूरी करता है, जिसने अपना बचपन भी अच्छी तरह से वो देखा नहीं है और ऐसे कामों में लग गया है। गवर्नमेंट भी बहुत ऐसे प्रयास करती है ये बाल मजदूरी रोकने का, पर फिर भी हम कहते हैं ना कि इलीगल भी ऐसी बाल मजदूरियाँ है जिसको मतलब वो आगे बढ़ती रहती है, तो उस तरफ भी हमारा ध्यान है वो केंद्रित किया है। तो चलो सबसे पहले हमारे जो लेखक है उनके बारे में जान लेते हैं और बाद में जो दाज्यू कहानी है वो समझने का प्रयत्न करते हैं। इकाई पंद्रह, दाज्यू, जिनका अर्थ होता है बड़ा भाई। लेखक है शेखर जोशी। शेखर जोशी का जन्म 10 सितंबर 1932 को अल्मोड़ा यानी वो उत्तरांचल राज्य जो है उनका एक नगर है, जिनके ओलिया गांव नामक स्थान पे हुआ। आपने केकड़ी एवं अजमेर में स्कूली शिक्षा प्राप्त की। लगभग 30 वर्षों तक इलाहाबाद के निकट एक सैनिक औद्योगिक प्रतिष्ठान में कार्यरत रहने के बाद आप स्वतंत्र लेखन कर रहे हैं। आपके चर्चित कहानी संग्रह है कोसी का घटवार, साथ के लोग, दाज्यू, हलवा एवं नौरंगी बीमार है। आपकी आदमी और कीड़े कहानी को उन्नीस सौ पंचानवे में धर्मयुग द्वारा आयोजित कहानी प्रतियोगिता में प्रथम पुरस्कार प्रदान किया गया। नई कहानी आंदोलन के चर्चित कथाकार महावीर प्रसाद द्विवेदी पुरस्कार और पहल सम्मान से सम्मानित। दाज्यू कहानी पर चिल्ड्रन फिल्म सोसाइटी द्वारा फिल्म का निर्माण। हमारे जो लेखक है शरद जोशी, उनका जन्म 10 सितंबर 1932 अल्मोड़ा। अल्मोड़ा है वो उत्तरांचल राज्य का एक नगर है जिसे पर्वतों की रानी भी कहा जाता है। वहाँ पे ओलिया गांव नामक जो स्थान है वहाँ पे शेखर जोशी का जन्म हुआ था।
उन्होंने अपनी जो शिक्षा है वो केकड़ी एवं अजमेर से उन्होंने अपनी स्कूली शिक्षा प्राप्त की और वह तीस वर्षों तक इलाहाबाद के नज़दीक एक सैनिक औद्योगिक प्रतिष्ठान में वो कार्यरत रहे। फिर उसने वो स्वतंत्र लेखन है वो शुरू किया। उनके ऐसे चर्चित कहानी संग्रह भी है और उनकी जो आदमी और कीड़े की कहानी को उन्नीस सौ पंचानवे में धर्मयुग द्वारा आयोजित कहानी प्रतियोगिता में उसे प्रथम पुरस्कार भी प्रदान किया गया। और ये जो दाज्यू कहानी है उस पर तो चिल्ड्रन फ़िल्म सोसाइटी द्वारा फ़िल्म का भी निर्माण हुआ है। ये जो कहानी है उसमें क्या कहा गया है, तो दाज्यू कहानी बाल श्रमिक पर लिखी गई है। मदन एक पहाड़ी बालक है जो पेट की आग बुझाने के लिए शहर में आकर एक होटल में काम करता है। भोलेपन में जिसे वह अपना दाजू अर्थात बड़ा भाई समझने लगता है, वह किसी प्रकार एक दिन उसके बाल मन पर आघात कर जाता है। इसका मार्मिक चित्रण इस कहानी में हुआ है। जो मैंने बताया था कि बाल मजदूरी, ठीक है, तो ये जो दाजू जो कहानी है वो एक बाल श्रमिक पर लिखी गई कहानी। वो हमारे जो लेखक है उसने आज की जो परिस्थिति है, बाल मजदूर आज भी बहुत है, आज भी बाल मजदूरी होती है, तो उस पर भी ये कहानी के द्वारा हमारा जो ध्यान है वो केंद्रित किया गया है। मदन नाम का एक लड़का है जो पहाड़ी बालक है और अपनी पेट की आग बुझाने के, पेट की आग मतलब कि अपनी भूख मिटाने के लिए वो शहर में आके एक होटल में काम करता है। वो जिस तरह से हम जानते हैं कि बच्चे कितने निर्दोष होते हैं, तो वो अपने भोलेपन में जिस आदमी को अपना दाजू यानी कि जो बड़ा भाई समझने लगता है, पर वही किसी कारण या किसी प्रकार उसके जो बाल मन है, उसका मतलब कि बच्चे का जो मन है उस पर एक ऐसा आघात कर देता है और क्या होता है ये जो कहानी में है वो दिखाया गया है। तो चलो हम कहानी शुरू करते हैं। चौके से निकलकर बाईं ओर जो बड़े साइन वाला बोर्ड छोटा कैफे है, वह जगदीश बाबू ने उसे पहली बार देखा था। गोरा चिट्टा रंग, नीली सफाफ आंखें, सुनहरे बाल और चाल में एक अनोखी मस्ती पर शिथिलता नहीं। कमल के पत्ते पर फिसलती हुई पानी की बूंद सी फुर्सती। आंखों की चंचलता देखकर उसकी उम्र का अनुमान केवल नौ दस वर्ष ही लगाया जा सकता था और शायद यही उम्र उसकी रहेगी। चौक से जैसे ही निकलते हैं तो बाईं ओर देखते तो वहाँ पे एक साइन वाला बोर्ड है। साइन वाला यानी कि मतलब जि, जिसमें लिखा होता है कि मतलब कहाँ से कहाँ जाने का रहता है, जो बोर्ड रहता है ना, तो वो बोर्ड पर जो एक छोटा सा कैफे था जहाँ पे वहाँ पे चाय वो सब मिलते हैं। तो जगदीश बाबू ने जो लड़का है मदन, उसे पहली बार यहाँ पे देखा था। कैसा था वो दिखने में? तो गोरा चिट्टा रंग का था, उसकी नीली सफाफ सफाफ यानी कि एकदम निर्मल या स्वच्छ उनकी आंखें थी, उनके सुनहरे बाल और चाल में एक अनोखी मस्ती थी।
पर शिथिलता शिथिलता यानी कि आलस या सुस्ती नहीं थी। जैसे कमल के पत्ते पर, जैसे पानी की बूंद कैसे झटपट से वो नीचे गिर जाती है, उतनी स्फूर्ति है वो उसमें थी। उसकी आँखों की चंचलता देखकर जैसे मतलब उसकी आँखों को देखकर ही पता चल जाता था कि ये शायद नौ से दस साल का ही रहेगा और उसी मतलब उसकी उम्र भी वही थी। अधजली सिगरेट का एक लंबा कश खींचते हुए जब जगदीश बाबू ने कैफ़े में प्रवेश किया तो वह एक मेज पर से प्लेट उठा रहा था और जब वे पास ही कोने की टेबल पर बैठे तो वह सामने था। मानो घंटों से उनकी उस स्थान पर आने वाले व्यक्ति की प्रतीक्षा कर रहा हो। वह कुछ बोला नहीं। हाँ, नम्रता प्रदर्शन करने के लिए थोड़ा झुका और मुस्कुराया भर था, पर उसके इसी मौन में जैसे सारा मीनू समाहित था। सिंगल चाय का ऑर्डर पाने पर वह एक बार पुनः मुस्कुराकर चल दिया और पलक झपकते ही चाय हाजिर थी। अधजली अधजली यानी कि आधा, आधी जली हुई सिगरेट वो पी के जगदीश बाबू है वो कैफ़े में प्रवेश करते हैं। तो वहाँ पे मेज यानी वो जो टेबल रहता है वहाँ से वो प्लेट है वो उठा रहा था। और जब जो जगदीश बाबू है वे कोने की जो टेबल है वहाँ पर वो बैठते हैं तो वो सामने ही था। कौन? जो मदन नाम का जो लड़का था वही। वो जैसे ऐसे लग रहा था कि घंटों से शायद उनका ही वो मतलब कि कोई व्यक्ति आएगा और उनकी प्रतीक्षा है वो कर रहा था, पर वो कुछ बोला नहीं। नम्रता यानी कि विवेक प्रदर्शन करने के लिए क्या किया, वो थोड़ा झुकता है और मुस्कुराता है और ऐसे ही मुस्कुराता मुस्कुराकर वो है जैसे ऐसा लगता है कि सारा मेनू है वो उसमें ही समाहित है। और बोलता है कि सिंगल चाय का जब उसे ऑर्डर मिलता है तो वह ऑर्डर लेके पुनः मतलब कि फिर से वह मुस्कुराकर चल देता है। और पलक झपकते ही मतलब कि जल्दी से जो जगदीश बाबू है जिसने चाय मंगाई थी वो चाय उसके सामने हाजिर हो जाती है। दोस्तों, यहाँ पे जो हम देख सकते हैं कि नौ दस साल का एक छोटा सा बच्चा जो एक होटल में काम कर रहा है। और आज की परिस्थिति में भी हम जानते हैं कि ऐसे कई ऐसी मतलब कि होटल से बहुत से ऐसी जगह है कि जहाँ पर ऐसे बच्चों को है वो काम करवाया जाता है, उनका बचपन है वो छीन जाता है। उनका भी अधिकार है कि ये छोटे से बच्चे हैं वो अपना बचपन है वो देखे, अपने माँ बाप का प्यार पाए। पर ऐसी परिस्थितियाँ आ जाती है कि उनके कारण ऐसी बाल मजदूरी प्रवृत्ति है वो वो हो जाती है। गवर्नमेंट भी बहुत सारे ऐसे नियम है, कानून बनाए, फिर भी गैर कानून गैर कानूनी तरीके से ये भी बाल मजदूरी है वो अभी भी चल रही है। इसीलिए शेखर जोशी ने उस तरफ हमारा ध्यान है वो केंद्रित किया गया। आगे देखते हैं।
मनुष्य की भावनाएँ बड़ी विचित्र होती है। निर्जन, एकांत स्थान में निसंग होने पर भी कभी कभी आदमी एकाकी अनुभव नहीं करता। लगता है इस एकाकीपन में भी सब कुछ कितना निकट है, कितना अपना है। परंतु इसके विपरीत कभी कभी सैकड़ों नर नारियों के बीच जनवरमय वातावरण में रहकर भी सुनेपन की अनुभूति होती है। लगता है जो कुछ है वह पराया है, कितनी अपनत्वहीन। पर यही अकारण ही नहीं होता। इस एकाकीपन की अनुभूति इस अलगाव के जुड़ी सॉरी इस अलगाव के जड़े होती है, विछो या विरक्त की किसी कथा के मूल में। हम सब जानते हैं कि हमारी जो भावनाएँ वो बहु विचित्र होती है। कैसे? कभी कभी क्या लगता है कि कोई निर्जन मतलब कि ऐसा स्थान कि जहाँ पे कोई आना जाना न रहता हो, ऐसे स्थान पे कोई एकांत स्थान के जहाँ पे मतलब कि कोई नहीं रहता हो, ऐसे स्थान में भी निसंग या मतलब किसी का भी साथ न हो तो भी आदमी को मतलब कि अकेला नहीं लगता है। मतलब कि कभी वो एकाकी मतलब कि ऐसे अकेलापन नहीं लगता है कि आ, सब कुछ कितना नज़दीक है वैसा लगता है कि सब कुछ अपना है। कभी तो कि कभी मतलब कि कुछ ना हो हमारे पास, कोई हमारे साथ ना हो, ऐसे सुनसान जगह हो, अकेले हो, तो भी मतलब कभी आदमी है वो अकेलापन मतलब कि अनुभव नहीं कर रहा था। पर उससे कभी उल्टा भी होता है कि कभी हम लोग बहुत ऐसे लोगों के बीच है, ऐसे नर नारियों के बीच है, जानवर में यानी कि कोलाहपूर्ण मतलब कि बहुत सा बहुत से ऐसे लोग हैं उसके बीच भी रहकर कभी कभी हमें सूनापन है वो लगता है। जो कुछ भी है वो सब अपना पराया लगता है। कभी कभी अपने हमारे साथ भी रहते हैं तो हमें पराया लगता है। ऐसी ही हमारी भावना है, बहुत विचित्र है। पर ये सब है वो किसी बिना कारण नहीं होता। और ये जो एकाकीपन है मतलब कि अकेलापन की जो अनुभूति है वो किसी के साथ जुड़ी होती है। कैसे? तो विछो विछो यानी कि हमें मतलब कि विरह और विरक्त यानी कि विराग अथवा उदासीनता की कथा के मूल में है। मतलब कुछ ऐसा मतलब हमारे साथ हो, कोई विरह है यानी कि कोई किसी किसी से हम दूर है, विरक्त है या उदास है, तो उसकी जड़ है जिनके कारण ये सब कुछ होता है। जगदीश बाबू दूर देश से आए हैं, अकेले हैं। चौक की चहल पहल, कैफे की शोर गुल में उन्हें लगता है सब कुछ अपनत्वहीन। शायद कुछ दिन रहकर अभ्यस्त हो जाने पर उन्हें इस वातावरण में अपनेपन की अनुभूति होने लगे। पर आज तो लगता है यह अपना नहीं अपनेपन की सीमा से दूर, कितना दूर। और तब उन्हें अनायास ही याद आने लगते हैं अपने गांव पड़ोस के आदमी, स्कूल कॉलेज के छोकरे, अपने निकट शहर के कैफे होटल। अब आते हैं जगदीश बाबू। जगदीश बाबू है वो भी यहाँ दूर से आए हुए हैं और अकेले हैं। चौक की चहल पहल है, मतलब कि सब वहाँ पे ही है, इतना शोर मचा हुआ है, फिर भी सब कुछ कैसा लगता है अपनत्वहीन, मतलब कि कोई हमारा है ही नहीं ऐसा उसे लगता है। शायद को कुछ दिन यहाँ पे रहेंगे तो अभ्यस्त होने, अभ्यस्त होना मतलब कि उसे आदत हो जाएगी यही वातावरण में और उसे अपनेपन की मतलब कि मेरा भी कोई है, ऐसी अनुभूति उसे होने लगेगी। पर आज तो मतलब उसे ऐसा ही लगता है कि कोई यहाँ पे मेरा है नहीं और जो भी है वो बहुत ही दूर है। और तब उन्हें अनायास अनायास यानी कि बिना प्रयास के ही मतलब कि अपना जो गांव है, अपने पड़ोस पड़ोस के जो आदमी लोग, अपने स्कूल्स कॉलेज के जो छोकरे हैं और वहाँ के अपने जो निकट के जो कैफ़े है, वो सब उन्हें अचानक ही अनायास यानी कि बिना प्रयास के अपने आप ही उसे वो सब याद आने लगते हैं। चाय साहब, जगदीश बाबू ने राखदानी में सिगरेट जाड़ी। उन्हें लगा इन शब्दों की ध्वनि में वह वही कुछ है जिसकी रिक्तता उन्हें अनुभव हो रही है और उन्होंने अपनी शंका का समाधान कर लिया। क्या नाम है तुम्हारा? मदन। अच्छा मदन, तुम कहाँ के रहने वाले हो? पहाड़ का हूँ बाबूजी। पहाड़ तो सैकड़ों है, आबू, दार्जिलिंग, मसूरी, शिमला, अल्मोड़ा। तुम्हारा गांव किस पहाड़ में है? इस बार शायद उसे पहाड़ और जिले का भेद मालूम हो गया। मुस्कुराकर बोला, अल्मोड़ा साहब, अल्मोड़ा। अल्मोड़ा में कौन सा गांव है? विशेष जानने की गरज से जगदीश बाबू ने पूछा। अब जगदीश बाबू जब ये सब मतलब कि अपने जो कॉलेज के छोकरे हैं, अपने कैफ़े हैं, अपने गांव पड़ोस के आदमी सबको याद कर रहे थे, उसी टाइम पर चाय ऐसा एक जो मदन आके बोलता है। तो जगदीश बाबू ने जो सिगारेट पी रहे थे वो उसने राखदानी जहाँ पे वो सिगारेट बुझाते हैं वहाँ पे उसने अपनी सिगारेट बुझाई और उसे ऐसा लगा कि इनका जो शब्द है, उनके जो शब्दों की ध्वनि है, उसमें कुछ ऐसी बात है जिससे उसकी रिक्तता, रिक्तता यानी कि उसका जो खालीपन है, जो वो अनुभव कर रहे थे कि शायद ये जो खालीपन है वो भर जाए, और इसीलिए उसने अपनी शंका का समाधान कर लिया। कैसे? तो वो जो मदन है उसके साथ बातें करते और उसे कहते हैं कि आ, क्या है तुम्हारा नाम? तो जो मदन है मतलब वो अपना नाम बताता है कि मदन। तो कहते हैं कि तुम कहाँ के रहने वाले हो? तो वो मदन है वो मतलब उत्तर देता है कि मैं पहाड़ का रहने वाला हूँ। तो तभी फिर से वो पूछते हैं कि वैसे देखा जाए तो पहाड़ तो बहुत सारे हैं, जैसे आबू है, दार्जिलिंग है, मसूरी, शिमला, अल्मोड़ा, तो तुम्हारा गांव किस पहाड़ में है? ये जो कहानी है वो पहाड़ की कहानी है और ये जो उत्तराखंड जो राज्य है वहाँ के जो पहाड़ है उसकी एक कहानी है। तो जैसे हम यहाँ पे ऐसे बताए गए कि भाई पहाड़ तो सैकड़ों है, जैसे कि आबू, तो जो आबू है जो राजस्थान का एक जिसे कहते हैं ना कि एक पहाड़ी नगर है और वो जैनों का प्रमुख तीर्थ स्थान है। फिर दार्जिलिंग है, तो दार्जिलिंग है जो भारत का जो पश्चिम बंगाल है उनका एक नगर है और ये जो है उसे व्रज का स्थान, दार्जिलिंग का जो मतलब होता है व्रज का स्थान, ऐसा भी कहा जाता है। मसूरी है वो भारत का जो राज्य है उत्तरांचल का एक पर्वतीय नगर है जिसे पर्वत की रानी भी कहा जाता है।
शिमला है, वो उत्तर भारत का जो हिमाचल प्रदेश की राजधानी है और सबसे बड़ा नगर है। और जो अल्मोड़ा है, अल्मोड़ा मतलब उत्तरांचल का एक महत्वपूर्ण नगर है, वो जो जो दिल्ली से तीन सौ पैंसठ किलोमीटर दूर है। तो यहाँ पे ऐसे जो पर्वतीय विस्तार है, उनके बारे में भी बताया गया है। तो वो कहते हैं कि तुम्हारा गांव है वो किस पहाड़ में है? तभी उसको जो पहाड़ और जिले का जो भेद है वो भी मालूम हो गया। तो, तो वो मुस्कुरा कर बोला कि अल्मोड़ा है साहब, अल्मोड़ा, जिसके बारे में अभी हमने देखा कि उत्तरांचल जो राज्य है उनका एक नगर है, जो बहुत बड़ा नगर है और वो दिल्ली से तीन सौ पैंसठ किलोमीटर दूर है। तो वो कहते हैं और जैसे कि मतलब उसे ज़्यादा जानने की जल्दी हो ना, वैसे जगदीश बाबू उसे पूछते हैं कि अल्मोड़ा में ऐसा कौन सा गांव है। इस प्रश्न ने उसे संकोच में डाल दिया। शायद अपने गांव की निराली संज्ञा के कारण उसे संकोच हुआ था। इस कारण टालता हुआ सा बोला, वह तो दूर है साहब, अल्मोड़ा से पंद्रह बीस मील होगा। अब क्या होता है, जैसे ही जगदीश बाबू ने उसे पूछा कि आप मतलब कि तुम्हारा गांव का नाम, तो ये प्रश्न से उसे वो संकोच में डाल देते, मतलब कि वो बोल नहीं पाते। क्यों? तो क्यों शायद उसको ऐसा लग रहा हो कि जो उसके गांव की जो संज्ञा है, मतलब उसके गांव की संज्ञा यानी कि जो नाम है, उसके कारण शायद वो मतलब उसे नहीं बता रहा था, उसे बताने में संकोच हो रहा था। तो उसे कहते हैं कि जो अल्मोड़ा है, अल्मोड़ा से कितना है, तो कि पंद्रह बीस मील दूर होगा। फिर भी नाम तो कुछ होगा ही, जगदीश बाबू ने जोर देकर पूछा। डोटिया लोग, वह संकुचता हुआ बोला। ठीक है, जब जगदीश बाबू ने क्या है जो मतलब कि उसका गांव का नाम जानने के लिए वो मतलब थोड़ा वो जोर देके उसे पूछते हैं कि इसमें क्या है, नाम तो आप बता ही सकते हो। तो वो कहता है कि डोटिया लगू, बरोबर ठीक है, वो संकोचता हुआ थोड़ा मतलब कि उसमें संकोच हो रहा है कि मैं कैसे बताऊँ। फिर उसने अपना वे वो नाम बता दिया। जगदी बा, जगदीश बाबू के चेहरे पर पुती हुई एकाकीपन की स्याही दूर हो गई और जब उन्होंने मुस्कुराकर मदन को बताया कि वे भी उसके निकटवर्ती गांव का रहने वाला है, तो लगा जैसे प्रसन्नता के कारण अभी मदन के हाथ से ट्रे गिर पड़ेगी। उसके मुंह से शब्द निकलना चाह कर भी न निकल सके। खोया खोया सा वह अपने अतीत को फिर लौट लौट कर देखने का प्रयत्न कर रहा हो। जैसे ही उसने अपने गांव का नाम बताया तो जगदीश बाबू भी यहाँ पे अकेला ही महसूस कर रहे थे, उसे भी मतलब कि यहाँ पे अकेलापन लग रहा था। तो उसके मतलब कि जो अकेलेपन की जो स्याही है वो दूर हो गई। क्यों? तो क्योंकि जो मदन का गांव और जगदीश बाबू का गांव दोनों एक दूसरे के नज़दीक ही था, वो दोनों एक दूसरे के नज़दीक गांव में रहने वाले थे और उसी की प्रसन्नता और उसी खुशी के कारण मदन के हाथ से ट्रे गिर पड़ेगी। ऐसा मतलब कि उसको ऐसी खुशी होती कि शायद अभी वो ट्रे है वो हाथ से छूट जाएंगी। और वो कुछ मतलब बोलना भी चाहता है, जैसे शब्द भी उसके मुंह से मतलब निकालना चाहता है, पर खुशी के कारण वो नहीं बोल पाया। ऐसे ही खोया खोया सा रहने वाला, क्योंकि हम भी जानते हैं कि हम जहाँ से आए, हम कोई मतलब कि नई जगह पे जाते हैं जहाँ पे कोई अपनापन ना होता, तो हम भी ऐसे कैसे मायूस और उदास ही रहते हैं। पर क्या करें, मजदूर मतलब कि मजबूरी है तो वहाँ पे भी काम उसको करना पड़ता है।
बस उसी कारण पर उसी समय कोई अपना मिल जाता है तो वो जो मतलब कि वो खोए खोए से ऐसा उदास रहते थे, वो भी वो दूर हो जाते और अपना जो अतीत है उसको वो मतलब कि लौट कर देखने का प्रयत्न भी कर रहा हो। वैसे हम जानते ही हैं कि 12 जून जो बाल श्रम के खात्मे के लिए विश्व बाल श्रम विरोधी दिन है वो मनाया जाता है। और अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन के रिपोर्ट के अनुसार दुनिया में लगभग 15.2 करोड़ मजदूरी है जो मतलब कि बाल मजदूरी करते हुए बच्चे हैं वो है। और भारत की जो जनगणना 2011 में हुई थी उसके मुजब हमारे देश में एक करोड़ से ज़्यादा बाल मजदूर है, वो ऐसी मजदूरी है वो कर रहे हैं। इसीलिए ये कहानी के द्वारा ये जो प्रवृत्तियाँ जो हो रही है उसे मिटाने के लिए हमारा ध्यान है उस तरफ केंद्रित किया गया है। आगे देखते हैं। अतीत गांव, ऊंची पहाड़ियाँ, नदी, ईजा, बाबा, दीदी, भूली, दाज्यू। मदन को जगदीश बाबू के रूप में किसी की छाया निकट जान पड़ी। ईजा नहीं, बाबा नहीं, दीदी भूली नहीं, नहीं, दाज्यू हाँ दाज्यू। दो चार ही दिनों में मदन और जगदीश बाबू के बीच अजनबीपन की खाई दूर हो गई। टेबल पर बैठते ही मदन का स्वर सुनाई देता, दाज्यू जय हिंद, दाज्यू आज तो ठंड बहुत है, दाज्यू क्या यहाँ भी यू पड़ेगा, दाज्यू आपने तो कल बहुत थोड़ा खाना खाया। तभी किसी और से बॉय की आवाज़ पड़ती और मदन उस आवाज़ की प्रतिध्वनि के पहुंचने से पहले ही वहां पहुंच जाता। ऑर्डर लेकर फिर जाते जाते जगदीश बाबू से पूछता, दाज्यू कोई चीज? अब जैसे पता चला कि जगदीश बाबू और दाज्यू निकटवर्ती गांव के हैं तो मतलब कि उन दोनों के ऐसी खुशी हो गई और दोनों को मतलब कि जो एकाकीपन यानी कि अकेलेपन जो था वो उनका दूर हो गया था। फिर उसकी जो मतलब कि जो उसका अतीत था, वो जो भूतकाल था, उसमें जो गांव है, उस उसकी पहाड़ियाँ है, नदी, ईजा माँ को कहते हैं, बाबा है उनके, दीदी भूली जो छोटी बहन को कहते हैं, और दाजी यानी कि बड़ा भाई। और पता नहीं क्यों कि जो मदन है उसको जगदीश बाबू के रूप में किसी की छाया नज़दीक जान पड़े कि उसे कोई लगा कि मेरा भी कोई अपना है, मेरा भी कोई बड़ा है। तो मतलब ईजा तो नहीं, बाबा नहीं, उसकी दीदी भूली मतलब कि उसकी छोटी बहन कोई नहीं, पर क्या तो कि दाजी यानी कि बड़ा भाई, बड़ा भाई का स्थान है वो पिता के समान होता है। बस दो चार दिन में ही मदन और जगदीश बाबू के बीच जो अजनबीपन, अजनबीपन मतलब कि कैसा कि वो एक दूसरे को मतलब नहीं जानते हैं, वो जो उनके बीच की एक खाई थी वो दूर हो गई थी। पर और जैसे ही टेबल पे बैठते और मदन का स्वर सुनाई देता। मतलब मदन के साथ एक नज़दीक या जगदीश बाबू के साथ मदन की एक कैसी नज़दीकियाँ है वो हो गई थी। तो दाज्यू जैसे मतलब कि वो जैसे आते थे तो उसको बड़ा भाई बड़ा भाई को मतलब वो पहाड़ी भाषा में वो दाज्यू कह के बुलाते थे। तो मतलब वो जब भी वो आते थे तो उससे बातें करने लगते कि दाज्यू जय हिंद। फिर बोलते आज तो ठंड बहुत है, क्या यहाँ भी यू यू यानी कि हिम, यानी बर्फ़ पड़ेगा। फिर कभी कभी वो ऐसा पूछते, कल आपने थोड़ा खाना खाया था। तभी मतलब कोई और बुलाता है कि बॉय करके आवाज़ पड़ती है तो मदन उसकी आवाज़ कि मतलब सुने, उससे पहले वहाँ पे वो पहुँच जाता है। ऑर्डर लेके फिर जाते जाते जगदीश बाबू से पूछता भी है, क्या आपको कोई कुछ चाहिए? पानी लाओ, लाया दाजू। शब्दों को इतनी ही आतुरता और लगन से दोहराता जितनी आतुरता से बहुत दिनों के बाद मिलने पर भी माँ अपने बेटे को चूमती है। कुछ दिन बाद जगदीश बाबू का एकापन, एकाकीपन दूर हो गया। उन्हें अब चौक, कैफे ही नहीं, सारा शहर अपनेपन के रंग में रंगा हुआ सा लगने लगा। परंतु अब उन्हें यह बार बार दाजू कहलाना अच्छा नहीं लगता। और यह मदन था कि दूसरी टेबल से भी दाजू, मदन इधर आओ, आया दाजू। दाजू शब्द की आवृत्ति पर जगदीश बाबू के मध्यम वर्गीय संस्कार जाग उठे। अपनत्व की पतली डोरी अहम की तेज धार के आगे न टिक सकी। दाजू चाय लाऊं? चाय नहीं, लेकिन यह दाजू दाजू क्या चिल्लाते रहते हो दिन रात? किसी की प्रेस्टीज का ख्याल भी नहीं है तुम्हें। अब वो पूछते कि कुछ चाहिए? तो जगदीश बाबू जैसे कहते कि हाँ पानी लेके आओ। तो वो ऐसे ही बोलता है हाँ दाजू मैं लेके आता हूँ, मतलब कि बड़ा भाई। और ये जो शब्द है उतनी आतुरता और उतनी लगन से वो मतलब कि वो दोहराता है, बार बार लेता नाम है कि जैसे ऐसा लगता है कि बहुत दिनों के बाद जब माँ अपने बेटे से मिलती हो, जिस तरह से चूमती है, उसी तरह ये दाजू शब्द है वो इतनी बार बार है वो बोलता रहता है। पर यहाँ पे जगदीश बाबू ये जो शहर है उसमें रहते हैं तो उसी के रहने के कारण उनका जो एकाकीपन यानी कि उसका अकेलापन है वो दूर हो जाता है। कैसे? तो यहाँ के मतलब कि जो चौक कैफे ही नहीं पर सारे जो शहर है उसके अपनेपन के रंग में रंगना, यानी कि उसके साथ ये जो शहर के साथ उसका एक घनिष्ठ संबंध है वो बन गया था। अब उसे ऐसा नहीं लगता था कि मैं यहाँ पे अकेला हूँ। जब पहले हम शुरुआत जो हमारी इकाई की हुई थी वहाँ पे हम लोगों ने देखा था कि ऐसा चौक भी था, सब नर नारियाँ थी, सब था, कोलाहपूर्ण वातावरण भी था, फिर भी उसके बीच भी उसको एक एकाकीपन की साई उसके चेहरे पर देखने को मिलती थी, पर अब नहीं रहती थी। क्यों? क्योंकि वो कब मतलब कब से यहाँ पे रह रहे हैं और उसके कारण सबके साथ उनका जो घनिष्ठता भरा संबंध है वो बन जाता है। पर अब जब ये शहर के साथ उसका एक नाता हो जाता है और उसका जो अकेलापन है वो दूर हो जाता है, तो बार बार जो मदन है उसे बड़ा भाई यानी कि दाजू दाजू कह के वो बुलाते थे तो उसको ज़्यादा अच्छा नहीं लगता था। और कभी कभी तो मदन है वो दूसरे टेबल से भी दाजू कह के बुलाता है तो उसको थोड़ा अच्छा नहीं लगता था जगदीश बाबू को, तो उसे बुलाता है कि इधर आओ, तो वो कहते हैं लाया आया दाजू। फिर उसे उस समय जो दाज्यू शब्द से वो बोलते थे तो जगदीश बाबू के जो मध्यम वर्ग संस्कार है वो जाग उठे। और मतलब कि उनके जो प्यार भरी, उसके अपनेपन की जो एक डोर थी, पतली डोर, पर जगदीश बाबू के जो अहंकार था और उसके अहंकार के सामने इनकी ये अपनेपन की और अपने प्यार की जो डोर है वो टूट सी गई। और वो कहते हैं कि चाय लाऊं तो वो मना कर देते कि नहीं। और वो कहते हैं कि ऐसे दाजू दाजू हर बार दिन रात दिन रात क्यों ऐसे चिल्लाते रहते हो? किसी की प्रेस्टीज प्रेस्टीज यानी कि प्रतिष्ठा, कि तुम्हें वो किसी की प्रेस्टीज यानी कि प्रतिष्ठा भी ख्याल नहीं है तुम्हें, ऐसा वो मदन को कहते। अब, अब बात यहाँ पे देखो कि नौ दस साल का बच्चा जिसको प्रेस्टीज यानी कि प्रतिष्ठा, उसके बारे में वो क्या जानता है, वो अपनी फैमिली से बहुत दूर है, तो उसे यहाँ पे कोई अपना मतलब कि उसके मिल जाता है। अब देखते हैं कि आगे कि मदन पर इनके मतलब इन्होंने जो बोला है उनकी चौसर है वो क्या होती है। जगदीश बाबू का मुंह क्रोध के कारण तमतमा गया, शब्दों पर अधिकार नहीं रह सका। मदन प्रेस्टीज का अर्थ समझ सके या नहीं, यह भी उन्हें ध्यान नहीं रहा, पर मदन बिना समझाए ही सब कुछ समझ गया था। मदन को जगदीश बाबू के व्यवहार से गहरी चोट लगी। मैनेजर से सिर दर्द का बहाना कर वह घुटनों घुटनों में सर दे कोठरी में सिसकाया भर रहा, रोता रहा। घर गांव से दूर ऐसी परिस्थिति में मदन का जगदीश बाबू के प्रति आत्मीयता प्रदर्शन स्वाभाविक ही था। इसी कारण आज प्रवासी जीवन में पहली बार उसे लगा कि जैसे किसी ने उसे ईजा की गोद से, बाबा की बाहों से और दीदी की आंचल की छाया से बलपूर्वक खींच लिया हो। परंतु भावुकता स्थायी नहीं हो, हो तो रो लेने पर, अंतर की घुमड़ती वेदना की आंखों की राह बाहर निकाल लेने पर मनुष्य जो भी निश्चय करता है वह भावुक क्षणों की उपेक्षा अधिक विवेकपूर्ण होता है। अब उसने ऐसा बोला कि जब देखो तब दाजू दाजू करके बुलाते रहते हो तो तुम्हें किसी की प्रतिष्ठा का भी ख्याल नहीं है। ऐसी बात जब वो कहते हैं तो जगदीश बाबू का चेहरा मतलब कि मुंह तम तमाना यानी कि क्रोध से उसका चेहरा है वो लाल हो जाता है। और जगदीश बाबू जो बोलते हैं उनके शब्दों पर भी उसका अधिकार नहीं रहता है। और मदन तो इतना छोटा बच्चा था कि शायद उसको प्रेस्टीज यानी कि ये प्रतिष्ठा क्या है, शायद उसका अर्थ वो समझे या ना समझे, उन पर भी जगदीश बाबू का ध्यान नहीं रहा, पर मदन है वो बिना समझाए सब कुछ समझ गया था। और जगदीश बाबू के इस प्रकार के व्यवहार से वो अपनी माता पिता से सबसे वो इतना दूर था और उनके उनको गहरी चोट लगी। और वो मैनेजर से कहता है सिर दर्द का बहाना कर कर वो घुटनों घुटनों में बैठकर वो ऐसे कोठरी में बैठकर सिसक सिसक कर रो रहा था। और उस समय मतलब कि वो अपने घर और अपने गांव से इसी परिस्थिति में इतना दूर था कि ये परिस्थिति में वो जगदीश बाबू को अपनत्व का मतलब कि अपना है वो मानने लगा था। और स्वाभाविक है कि आत्मीयता प्रदर्शित भी हो जाती है क्योंकि वो दोनों एक ही गांव के थे, एक ही सॉरी नज़दीक के गांव के थे। तो वो एक एकाकीपन दोनों के बीच में जो अकेलापन था वो दोनों एक दूसरे ने एक दूसरे का दूर कर दिया था।
पर आज का वो इनका जो प्रवासी जीवन है, वो अपने मतलब माता पिता सबसे दूर है। तो आज पहली बार उसे ऐसा लगा था कि शायद उसने अपनी माता की गोद से, अपने पिता की बाहों से, अपने दीदी के आंचल से किसी ने उसे बलपूर्वक खींच लिया। पर भावुकता हमारी जो लागनियाँ है, हमारी जो इमोशंस है, वो स्थायी नहीं हो तो तभी रो लेना। और रो लेना मतलब कि हमारे अंदर जो वेदना है वो हमारी आँखों की राह से बाहर निकाल ले तो मनुष्य मतलब कुछ भी निश्चय कर ले तो वो भावुक क्षणों की अपेक्षा से ज़्यादा विवेकपूर्ण होता है। मदन पूर्वत मदन पूर्ववत काम करने लगा। दूसरे दिन कैफे जाते हुए अचानक ही जगदीश बाबू की भेंट बचपन के सहपाठी हेमंत से हो गई। कैफे में पहुंचकर जगदीश बाबू ने इशारे से मदन को बुलाया, परंतु उन्हें लगा जैसे वह उनसे दूर दूर रहने का प्रयत्न कर रहा हो। दूसरी बार बुलाने पर ही मदन आया। आज उसके मुँह पर वह मुस्कान न थी, न ही उसने क्या लाऊ दाज्यू कहा। स्वयं जगदीश बाबू को ही कहना पड़ा, दो चाय, दो आमलेट, परंतु तब भी लाया दाज्यू कहने की उपेक्षा लाया साहब कहकर वह चल दिया। मानो दोनों अपरिचित हो। मदन को जो घाव लगा था, फिर भी मदन ये सब भूलकर अपने अंदर ही छिपाकर वो पूर्ववत मतलब कि फिर से वो काम पर लग जाता है। दूसरे दिन अचानक ही जगदीश बाबू की भेंट है, उसने सहपाठी मतलब कि अपने साथ पढ़ने वाले एक जो उनका मित्र है हेमंत, उससे हो जाती है। तो वो दोनों कैफे आते हैं तो जगदीश बाबू मदन को इशारे से बुलाते हैं। पर वो उसको ऐसा लगा कि शायद मदन है अब जगदीश बाबू से दूर दूर रहने लगता है। दूसरी बार बुलाने पर मदन आता है, पर इस बार भी उसके चेहरे पर न मुस्कान थी, ना कभी उसने ऐसा भी बोला कि लाओ दाजू। जगदीश बाबू ने ही खुद से मतलब अपना ऑर्डर है उसको देना पड़ा कि उसने कहा कि दो चाय और दो आमलेट। फिर भी उसने ऐसा नहीं बोला कि लाओ दाजू, और उसकी जगह उसने क्या बोला कि लाया साहब कहकर वो चल देता है। और जैसे ऐसा लग रहा था कि दोनों एक दूसरे के लिए अपरिचित हो। शायद पहाड़िया है, हेमंत ने अनुमान लगाकर पूछा। हाँ, रुखा सा उत्तर दे दिया जगदीश बाबू ने और वार्तालाप का विषय ही बदल दिया। मदन चाय ले आया। क्या नाम है तुम्हारा लड़के? हेमंत ने एहसान चढ़ाने की गरज से पूछा। जिस तरह से उन्होंने बोला कि लाया साहब, और उसे मतलब कि उसका पहरवेश उसको देख के हेमंत ने अनुमान लगाया कि शायद पहाड़िया मतलब कि पहाड़ का लड़का है। तो जगदीश बाबू भी रुखा सा मतलब ऐसे उत्तर दे दे से कि हाँ, ऐसे कह के वो अपना जो वार्तालाप मतलब कि बातें करने का जो विषय है वो बदल देता है। मदन चाय ले आया था, फिर हेमंत उससे मतलब कि उस पर कोई एहसान कर रहा हो कि वैसे वो कुछ है और ये मतलब कि एक मालिक और नौकर जैसा व्यवहार है वहाँ पे वो दिखाता है। वो उसे कहता है कि क्या नाम है लड़के तुम्हारा।
कुछ क्षण के लिए टेबल पर गंभीर मौन छा गया। जगदीश बाबू की आंखें चाय की प्याली पर ही झुकी रही। मदन की आंखों के सामने विगत स्मृतियां घूमने लगी। जगदीश बाबू का एक दिन ऐसे ही नाम पूछना, फिर दाज्यू आपने तो कल थोड़ा ही खाया, एक दिन किसी की प्रेस्टीज का ख्याल नहीं रहा तुम्हें। जगदीश बाबू ने आंखें उठाकर मदन की ओर देखा तो उन्हें लगा जैसे अभी वह ज्वालामुखी सा फूट पड़ेगा। हेमंत ने आग्रह के स्वर में दोहराया, क्या नाम है तुम्हारा? बॉय कहते हैं साहब मुझे। संक्षिप्त सा उत्तर देकर वह मुड़ गया। आवेश में उसका चेहरा लाल होकर भी अधिक सुंदर हो गया था। अब क्या कहते हैं, जब भी हेमंत उसे पूछता है कि क्या नाम है तुम्हारा, तभी टेबल पर मौन छा जाता है। क्यों? क्योंकि हम लोगों ने शुरुआत में भी देखा था कि जगदीश बाबू जब पहली बार ऐसे कैफ़े में आए थे तभी मदन को ये सवाल है वो पूछा गया था। और जगदीश बाबू की आंखें तो अभी भी चाय की प्याली पर ही झुकी रही थी और मदन की आंखों के सामने वो पूरा मतलब कि जो विस्तार से उसके सामने जो स्मृतियाँ है वो घूमने लगती है, उनको मतलब वो सब वो याद आने लगता है कि कैसे जगदीश बाबू एक बार उसे नाम पूछा था, फिर उनके साथ मतलब कि बड़ा भाई का जो रिश्ता बन गया था, फिर वो मतलब उससे जो बातें कर रहा था कि कल आपने थोड़ा खाया खाना था, ये वो सब मतलब जो बातें होती है वो सब स्मृतियाँ उसके सामने आती है। और फिर वो बोलते हैं कि किसी की प्रेस्टीज यानी कि उसकी प्रतिष्ठा भी ख्याल न रहा, वे सब बातें उसके सामने है वो आ जाती है। और जब भी जगदीश बाबू ने है वो अपनी चाय की प्याली से नज़र उठाकर मदन की ओर देखते हैं तो ऐसा लग रहा था कि शायद उनके अंदर का जो ज्वालामुखी सा फटने लगेगा। ज्वालामुखी सा फटना मतलब कि जो क्रोध में, कि शायद वो अभी क्रोध में आकर कुछ बोल पड़ेगा। फिर भी हेमंत उसे आग्रह करके फिर दोहराता है कि क्या नाम है तुम्हारा? तो उसने बहुत ही संक्षिप्त यानी कि अपने एकदम से उसने मतलब हाँ या ना में जैसे बोलते हैं ना कि थोड़ा सा मैं अपना बोल देना, तो उसने क्या बताया कि बॉय कहते हैं मुझे, बस ऐसा थोड़ा सा उत्तर देकर वो मुड़ जाता है। और जो आवेश यानी कि गुस्से से उसका चेहरा है वो लाल हो गया था और उसके कारण वो अधिक बहुत ही सुंदर है वो दिख रहा था।